Hello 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 hello. तो आज मैं एक सवाल का जवाब देने आया हूँ। कुछ लोगों ने पूछा कि <clears throat> job JOB RESERVATION का सिलेक्शन कैसा होता है ना, तो स्पेशली जो ऑलरेडी जॉब में है, जो पहले से इंटरव्यू वगैरह दे रहा है उसको तो पता होगा, लेकिन जो अभी अभी इंटरव्यू देने आया है शायद उसको पता नहीं होगा। तो इसलिए ये इस, ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए। तो यूजुअली हमारा Arunachal में जो है 80:20 का रेशियो होता है, मतलब 80% exclusively, exclusively for the APST and 20% is unreserved. Suppose 10 post, 10 post है, तो 10 पोस्ट में अगर 80 इंटू 20 का रेशियो निकलेगा तो एट, 8 पोस्ट ये एक्सक्लूसिवली हम APST का हो जाता है। 2 पोस्ट जो है वो ना APST का ना नॉन APST का, वो किसका हो जाता है, वो अनरिजर्व कैटेगरी में आ जाता है। मतलब उसमें हर कोई जाके पार्टिसिपेट कर सकता है, जो भी कैटेगरी का। सपोज, आ, उस एग्जाम में, उस एग्जाम में कैसा होगा, उस 2 पोस्ट में सिलेक्शन APST को देगा? नो। नॉन APST को देगा? नो। उसमें सिर्फ टॉपर्स को देता है। अगर टॉपर्स APST बना हुआ तो उस टॉपर्स में टॉप ये, ये APST को मिलेगा। अगर टॉपर नॉन APST बना तो उस पोस्ट में नॉन APST को मिलेगा। और ये बात ध्यान रखना जरूरी है कि अगर वो 2 पोस्ट थे, 10 पोस्ट थे, 10 से 2 पोस्ट में ही सिर्फ नॉन APST लोग पार्टिसिपेट कर सकता है। अगर वो, वो टॉपर्स, अगर उस एग्जाम में टॉपर्स जो है दोनों ही APST है तो नॉन APST किसी को भी नहीं मिलेगा। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरे दोस्तों, <clears throat> अगर आप और हम चाहते हैं कि हमारे जॉब को नॉन APST कब्जा ना करे तो हमें एक उपाय है। उसका उपाय क्या है कि हमें एग्जाम्स का टॉपर्स बनना है। अगर हम एग्जाम का टॉपर्स बनता है तो उन लोगों को जगह नहीं मिलेगा, ये बात है। उसके बाद मेरे बहुत सारे नॉन APST फ्रेंड्स हैं, उन लोगों का एक कंप्लेंट रहता है, एक बोलता है कि बहुत, आ, Arunachal में अगर 10 पोस्ट निकलता भी है तो 10 आउट ऑफ 10 सब A P, APST लोग मिल जाता है, दो, दो पोस्ट अनरिजर्व है बोलता है, लेकिन हम लोग को नहीं मिलता है। अरे मेरे दोस्तों, उस पोस्ट में मिलने के लिए आपको टॉपर्स बनना पड़ेगा, क्योंकि आपका लड़ाई जो है उस 2 पोस्ट के लिए है। उस 2 पोस्ट में किसको देता है? टॉपर्स को देता है। मतलब वो अनरिजर्व है, वो ना APST का है ना नॉन APST का, वो टॉपर्स लोग का है। तो ये है हमारा उस, उसमें सिलेक्शन का सिस्टम, ये ऐसा होता है। अगर किसी को किसी का कन्फ्यूजन अगर यहाँ से दूर हो, हो, हो गया है तो आप और शेयर करो। उसके बाद किसी को कन्फ्यूजन और बढ़ गया तो और तो बहुत अच्छा बात है, तो आप और रिसर्च करो, क्योंकि आजकल सोर्सेज बहुत ज़्यादा है। अगर आप रिसर्च करेगा तो आपको और नया आइडियाज़ मिलेगा, आपका जानकारी और बढ़ेगा। तो ये है। तो thank you so much, bye bye.